हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज आपको एक अच्छे खासे गैप अप ओपनिंग देखने को मिली और उसके बाद भी मार्केट ने एक मोमेंटम दिखाया। निफ्टी 50 में देखेंगे आप गैप अप ओपनिंग, बैंक निफ्टी में देखेंगे gap up opening, Nifty financial services में भी देखेंगे आपको गैप अप ओपनिंग देखने को मिली। तो सीधा मैं आपको लॉजिक पे लेके चलता हूं। पहले आज की ट्रेड के पीछे क्या लॉजिक था उन चीजों को समझने की कोशिश करते हैं। उम्मीद है आपने अपना होमवर्क किया होगा, जो भी आपको होमवर्क दिया गया था। आज जो कल के लिए होमवर्क रहने वाला है, यानी कि जो आज का होमवर्क है जो आपको करना है वो करना है आपको जाके राइजिंग वेज चार्ट पैटर्न पढ़ना है। जैसे ही आप वेबसाइट पे जाएंगे, कैटेगरीज पे जाएंगे, चार्ट पैटर्न पे जाएंगे, वहां पे आपको राइजिंग वेज चार्ट पैटर्न मिल जाएगा। इसे जाके पढ़िए, वीडियो भी आपको इसके अंदर मिल जाएगी। फिलहाल हम लॉजिक पे आते हैं, यहाँ पे चीजें समझने की कोशिश करते हैं। मैंने आपको क्या समझाया हुआ है, बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, ये चारों एक तरह की चलती ट्रेन होती है। इसमें घुसना आपके लिए दुर्घटनादायक हो सकता है। तो इस सिचुएशन पे हम क्या करेंगे, अगर ट्रेन चल रही है तो हम उस ट्रेन के रुकने का इंतजार करेंगे जब वो प्लेटफॉर्म पे रुकेगी। यहाँ पे आपको एक बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल रही है, गैप अप ओपनिंग मिल गई, इसका मतलब दूर रहना है, क्योंकि इस सिचुएशन पे हम ऑब्जर्व करेंगे कि मार्केट कहाँ पे अपना ट्रेडिंग डे हाई बना रहा है, कहाँ पे मार्केट अपना ट्रेडिंग डे लो बना रहा है। क्योंकि अगर ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन मिला तो उस गैप को फिल करने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती है। अगर मार्केट अपने ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट देके चल रहा है तो इसका मतलब मार्केट में और भी पॉजिटिव मोमेंटम आने की उम्मीद बढ़ जाती है। लेकिन इस वाले केस में आपको क्या करना चाहिए, मैंने आपको बताया हुआ है, इस वाले केस में आपको कम क्वांटिटी में काम करना चाहिए, हाफ क्वांटिटी में काम करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? क्योंकि गैप अप ओपनिंग के दौरान मार्केट ऑलरेडी ही आपको एक बड़ा मोमेंटम दे चुका है। तो ज्यादातर केस में क्या देखा गया है, जब मार्केट बड़ा गैप अप ओपन होके ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट देके चलता है तो इतना बड़ा मोमेंटम नहीं आता। वो बहुत रेयर केस होते हैं कि कभी-कभी बड़ा मोमेंटम मार्केट दे देता है, लेकिन ज्यादातर केस में एक छोटा मोमेंटम देखा गया है जितना मैंने ऑब्जर्व किया है। तो उस सिचुएशन पे आपको क्या करना चाहिए, इसलिए मैं आपको सजेस्ट कर रहा हूं कि आप हाफ क्वांटिटी में काम करो, क्योंकि ज्यादा बड़ा गैप अप ओपन होके मार्केट कई बार साइडवेज होता हुआ भी हमें दिखाई दिया है। तो यहाँ पे ऑब्जर्व करेंगे यहाँ पे क्या सिचुएशन बन रही है। अगर आप देखेंगे एक बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल गई तो इसका मतलब दूर रहना है अभी। फिर मार्केट ने यहाँ पे टाइम स्पेंड करना शुरू किया, आपको इनसाइड कैंडल भी मार्केट ने बना के दी और आपको बना के दे दिया ये ट्रेडिंग डे हाई और ये बना के दे दिया ट्रेडिंग डे लो।
अगर मार्केट ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन देता तो कहीं ना कहीं इस गैप को फिल करने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाती, नेगेटिव साइड अपॉर्चुनिटी बनती। यहाँ पे भी हम हाफ क्वांटिटी में काम करते। क्यों काम करते? क्योंकि ओवरऑल ट्रेंड अभी भी पॉजिटिव बना हुआ है और ट्रेंड की अपोजिट डायरेक्शन में जाने की कोशिश कर रहे हैं, तो इसलिए कम क्वांटिटी में काम करना ही ज्यादा समझदारी है। मार्केट ने यहाँ पे दिया आपको ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट, यहाँ पे भी आपको हाफ ही क्वांटिटी में काम करना चाहिए। क्यों करना चाहिए? क्योंकि इस गैप अप ओपनिंग के दौरान ऑलरेडी ही मार्केट एक बड़ा मोमेंटम दे चुका है और उसके बाद हमें एक ग्रीन कैंडल भी देखने को मिली, एक बड़ी ग्रीन कैंडल भी आप कह सकते हैं, एक बड़ी ग्रीन कैंडल भी देखने को मिली। एक तो बड़ी गैप अप ओपनिंग मिल गई और एक बड़ी ग्रीन, यानी कि ऑलरेडी ही मार्केट पहले ही एक बड़ा मोमेंटम दे चुका है, इसलिए प्रोबेबिलिटी थोड़ी कम हो जाती है कि मार्केट उसके बाद भी मोमेंटम दे। क्योंकि अगर आप उसके बाद देखेंगे एक छोटा मोमेंटम आया, फिर मार्केट कहीं ना कहीं आपको एक रेंज में बंधता हुआ नजर आया। इसलिए मैंने आपको शुरुआत में ही क्या समझाया, शुरुआत में ही आपको समझा रखा है बड़ी ग्रीन कैंडल, बड़ी रेड कैंडल, बड़ी गैप अप ओपनिंग, बड़ी गैप डाउन ओपनिंग, इन चीजों में आपको थोड़ा सा ध्यान रखने की समझदार, यानी कि मार्केट के रुकने का इंतजार करो। मार्केट इस रेंज में रुका, आपको ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दिया और आपके लिए एक ये अपॉर्चुनिटी बनी। उसके बाद मार्केट ने क्या किया, उसके बाद मार्केट ने यहाँ पे एक ट्रायंगल बनाया। मैंने आपको चार पैटर्न्स बताए हुए हैं, ट्रायंगल वाले पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न, पैरेलल पैटर्न। यहाँ पे आपको ये वाला पैटर्न देखने को मिला। ऊपर की तरफ आप देखेंगे रेजिस्टेंस, नीचे की तरफ आप देखेंगे सपोर्ट, और ये पहले एक रेजिस्टेंस बना हुआ था, मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया, ब्रेकआउट देने के बाद मार्केट ने इस पे सपोर्ट की तरह एक्ट किया। अब ध्यान से समझना, ये जो ब्रेकआउट मिला है ये अपॉर्चुनिटी थी, लेकिन प्रीमियम उस हिसाब से नहीं बढ़ा। फिर से समझो, ये अपॉर्चुनिटी थी लेकिन प्रीमियम उस हिसाब से नहीं बढ़ा जो प्रीमियम यहां पे बढ़ा था। भाई इस सिचुएशन पे अगर मार्केट ब्रेकआउट दे रहा है, आपके लिए जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बनेगा वो आपके लिए ट्रेडिंग डे हाई तो बनता, जो मार्केट ने यहाँ पे ट्रेडिंग डे हाई बनाया है। अगर मार्केट इसका ब्रेकडाउन देके चलता तो आपके लिए जो सपोर्ट बनता वो ट्रेडिंग डे लो पे बनने की पॉसिबिलिटी थी, लेकिन मार्केट ने आपको यहाँ पे ब्रेकआउट दिया। इसलिए तो मैंने आपको समझाया कि भाई एक मोमेंटम तो मार्केट गैप अप ओपनिंग में दे चुका है, एक मोमेंटम मार्केट बड़ी ग्रीन कैंडल बनाने में दे चुका है, उसके बाद मार्केट ने अपने ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट दिया है, तो यानी कि तीन मोमेंटम मार्केट आपको दे चुका है। उसके बाद आप खुद सोचो यहाँ पे आपको ब्रेकआउट मिल रहा है तो क्या फुल क्वांटिटी में जाना समझदारी है? बिल्कुल भी नहीं है। ज्यादा बेहतर ये रहेगा कि अगर आपने ये ऑलरेडी ही कैप्चर कर लिया था, यहाँ पे आपको एक साइडवेज मोमेंटम दिखाई दे रहा है, तो समझदारी उसमें थी। अगर आप इस मोमेंटम को अवॉइड करते वो ज्यादा बेहतर रहता। क्योंकि मैं आपको एक बात हमेशा समझाता हूं, लगभग हर वीडियो में समझा देता हूं, आपके पास कोई सेटअप है, कोई स्ट्रेटजी है, उस चीज से काम नहीं बनेगा। काम उस चीज से बनेगा, उस सेटअप, उस स्ट्रेटजी को कहां पे अप्लाई करना है आपको, कहां पे अप्लाई नहीं करना है, कहां पे फुल क्वांटिटी में काम करना है, कहां पे हाफ क्वांटिटी में काम करना है, कहां पे आपको और ज्यादा एवरेजिंग करनी है, यानी कि ये आपको पता लगाना पड़ेगा। और ये धीरे-धीरे एक्सपीरियंस से ही आएगा, क्योंकि यहाँ पे सिंपल सिंपल सा लॉजिक था, आपको ब्रेकआउट मिल रहा है, लेकिन आप ये देख भी रहे हो एक गैप अप ओपनिंग में मोमेंटम मिल चुका है, एक बड़ी ग्रीन कैंडल में मोमेंटम मिल चुका है, एक मार्केट ने तुरंत ही ट्रेडिंग डे हाई का ब्रेकआउट देके एक ही मोमेंटम दे दिया, यानी कि तीन मोमेंटम आपको ऑलरेडी मिल चुके हैं। तो इसका मतलब आपके हाथ से अपॉर्चुनिटीज निकल चुकी है। तो यहाँ पे मार्केट ने जो सेटअप बनाया उसका ब्रेकआउट दिया है, लेकिन प्रीमियम में इतना खासा उछाल नहीं आया था, क्योंकि ऑलरेडी ही आज तीन मोमेंटम मार्केट दे चुका था। सिचुएशन समझ में आई, क्लियर हुई कि नहीं, कोई भी कंफ्यूजन नहीं है ना। आइए अब हम चलते हैं वन डे के टाइम फ्रेम पे। अगर आप देखेंगे कहीं ना कहीं आप ये इस तरह का कैंडल का फॉर्मेशन देखेंगे, लोअर शैडो आपको लोअर अपर शैडो दिखाई दे रही है यहाँ पे, एक अच्छी खासी अपर शैडो आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है, जो ये बता रही है कि कहीं ना कहीं 48,000 के जोन से आपके लिए सेलर्स हावी होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो यानी कि एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस हमारे सामने निकल के आ गया। एक तो Previous Day High उसी जोन में आपका हो गया 48,000। तो यानी कि अगर मार्केट ने यहाँ से एक पॉजिटिव मोमेंटम दिखाया, प्रीवियस डे क्लोजिंग से मार्केट ऊपर चलना शुरू हुआ, तो आपके लिए जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बनने की पॉसिबिलिटी है ये 48,000 पे बनने की पॉसिबिलिटीज है। नए हाई मार्केट में देखने को मिल रहे हैं बार बार उस सिचुएशन पे। दूसरी चीज हम ये भी ऑब्जर्व कर रहे हैं, मार्केट ने जो ये एक रेंज बनाई थी, इस रेंज से भी मार्केट बाहर निकल चुका है। अब देखना ये है कि मार्केट यहाँ पे कोई ट्रेंड लाइन या कोई एक रेंज बनाने की कोशिश तो नहीं कर रहा है, उस चीज पे अब ऑब्जर्व करना है। क्योंकि अगर मार्केट ने यहाँ से रिजेक्शन लिया, अगर सपोर्ट इसी पे ही लिया, तो इसका मतलब मार्केट इस रेंज को बनाने की कोशिश कर रहा है, तो उस चीज पे भी हम फोकस रखेंगे। इसलिए मैंने आपको पहले से ही ये दिखा दिया। फिलहाल मैं आपको लेके चलता हूं 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे। अभी तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा अगर कंटेंट आपको पसंद आ रहा है तो। आइए इसे थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं, इससे जो मैं समझाना चाहता हूँ क्लियर क्लियर समझ में आए। तो सबसे पहले हम इंपॉर्टेंट चीजें मार्क कर लेते हैं। पहली इंपॉर्टेंट चीज हमारे लिए निकल के आती है ये Previous Day High. दूसरी इंपॉर्टेंट चीज निकल के आती है ये 48,000, एक राउंड लेवल है, ठीक है। फिर ये प्रीवियस डे क्लोजिंग, उसके बाद ये, ये क्या है, Previous Day Low, ठीक है। इतनी चीजें आपके पास है जो कि आपको साफ-साफ दिखाई दे रही है। नीचे की तरफ आप देख सकते हैं, क्लियर क्लियर आपको दिखाई दे रही है। आप कुछ चीजें और करेंगे, जैसे कि इस वाले जोन को भी आप आगे एक्सटेंड करेंगे। पहले ये रेजिस्टेंस था और हम जानते हैं रेजिस्टेंस है, ब्रेकआउट मिलते ही वो सपोर्ट की तरह एक्ट करने की उसकी पॉसिबिलिटी बढ़ जाती है। अब आपके लिए नए सपोर्ट के रूप में काम करता हुआ दिखाई देगा, ठीक है। ये चीजें आपको क्लियर हो गई। इसे भी आप आगे एक्सटेंड करेंगे तो आप देखेंगे प्रीवियस डे लो इसी के जोन में आसपास में आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अब एक एक चीज का डिस्कशन करते हैं। अगर मार्केट फ्लैट ओपन होके आपको पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है, उस सिचुएशन पे अगर प्रीवियस डे क्लोजिंग से मार्केट ऊपर चलता है तो आपके लिए जो इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस बनता है प्रीवियस डे हाई वाले जोन में बनता है। यहीं पे आपके लिए दो दो रेजिस्टेंस बैठे हुए हैं, एक तो प्रीवियस डे हाई बैठा हुआ है, दूसरा 48,000 बैठा हुआ है। समझदारी इसमें रहेगी कि अगर आपने फ्लैट ओपन होकर मार्केट चला तो इस जोन में अपनी प्रॉफिट बुकिंग करें या अपनी पोजीशन से एग्जिट करें, फिर देखें मार्केट यहाँ पे साइडवेज जाता है या फिर ब्रेकआउट देके चलता है तो वो फिर से आपको अपॉर्चुनिटी देगा। अगर वो रिजेक्शन लेके चलता है तो आप ट्रेंड के अपोजिट डायरेक्शन में जाने की कोशिश करेंगे, तो उस सिचुएशन में कम क्वांटिटी के साथ आपको काम करना है। चीजें क्लियर होगी। वहीं पे अगर मार्केट फ्लैट ओपन होकर आपको नेगेटिव मोमेंटम दिखा रहा है, अगर नेगेटिव मोमेंटम दिखा रहा है इसका मतलब ट्रेंड के अपोजिट डायरेक्शन में जाने की कोशिश कर रहा है, तो उस सिचुएशन पे कम क्वांटिटी में काम करना है और रूल को प्रॉपर तरीके से फॉलो करना है, स्टॉप लॉस को प्रॉपर तरीके से फॉलो करना है। आप इंतजार करेंगे जो ये वाला सपोर्ट जोन है, अगर मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दे दिया तो आपके लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट बनेगा ये प्रीवियस डे लो पे सपोर्ट बनने की पॉसिबिलिटी है। अगर इसका ब्रेकडाउन मिला तो ये वाला सपोर्ट जोन आपके लिए सपोर्ट बनने की पॉसिबिलिटीज है। वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप अप ओपनिंग देता है, दोस्तों गैप अप ओपनिंग का डिस्कशन करने से पहले मैं आपको बता दूं आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है। ये जस्ट एजुकेशनल पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। अगर मार्केट गैप अप ओपनिंग देने की कोशिश कर रहा है तो आपका पूरा फोकस इस वाले जोन पे होना चाहिए, जहां पे आपका क्या है, एक तो प्रीवियस डे हाई है, दूसरा 48,000 का एक लेवल है, ठीक है। अगर मार्केट यहाँ पे इसी जोन के आसपास गैप अप ओपनिंग देता है, इसका मतलब मार्केट ज्यादा बड़ी गैप अप ओपनिंग दे रहा है और दूसरा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के पास ओपनिंग दे रहा है, क्योंकि प्रीवियस डे हाई भी वहीं पे है, राउंड लेवल भी वहीं पे है, तो बेहतर है ट्रेड को अवॉइड करना। उस सिचुएशन पे आप फोकस करेंगे ट्रेडिंग डे लो पे। अगर मार्केट ने यहाँ पे रेजिस्टेंस की तरह एक्ट किया और ट्रेडिंग डे लो का ब्रेकडाउन देते हुए नीचे मोमेंटम दिखाया तो ट्रेंड की अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है मार्केट, तो हाफ क्वांटिटी में काम करना है, सपोर्ट बनने की पॉसिबिलिटी है प्रीवियस डे क्लोजिंग, इसका ब्रेकडाउन मिला तो प्रीवियस डे लो, क्लियर होगा। लेकिन अगर मार्केट कहीं ना कहीं अपने प्रीवियस डे क्लोजिंग के आसपास ही थोड़ा बहुत ऊपर या नीचे आपको गैप अप ओपनिंग दे देता है, उस सिचुएशन पे अगर पॉजिटिव मोमेंटम आए तब भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस यही बनेगा। लेकिन अगर मार्केट नेगेटिव चलना शुरू हो गया तो प्रीवियस डे क्लोजिंग से नीचे जाने देना और एक फॉलोअर कैंडल बनने देना, उस सिचुएशन पे आपके लिए सपोर्ट बनेगा प्रीवियस डे लो। वहीं पे अगर मार्केट आपको गैप डाउन ओपनिंग देने की कोशिश करता है, उस सिचुएशन पे आप क्या देख सकते हैं, उस सिचुएशन पे जो आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट निकल के आता है ये प्रीवियस डे लो ही आता है नीचे की तरफ, आपके लिए जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट के रूप में काम करेगा। लेकिन आप फोकस करेंगे इस वाले सपोर्ट जोन पे। अगर आपको इसी सपोर्ट जोन के आसपास गैप डाउन ओपनिंग मिलती है, ब्रेकडाउन देके नीचे चलता है मार्केट, फॉलोअर कैंडल भी बनती है, तो प्रीवियस डे लो आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट, इसका ब्रेकडाउन मिला तो ये वाला जोन। अगर मार्केट गैप डाउन ओपनिंग देके पॉजिटिव मोमेंटम दिखाता है तो प्रीवियस डे क्लोजिंग से ऊपर निकलने देना, तभी पॉजिटिव साइड सोचना और ज्यादा बड़ा नहीं सोचना है, क्योंकि यहीं पे आपके लिए दो दो रेजिस्टेंस बैठे हुए हैं। प्रीवियस डे हाई बैठा हुआ है और दूसरा 48,000 का राउंड लेवल बैठा हुआ है। दोस्तों वीडियो को लाइक करना और आपको आपका होमवर्क याद है क्या करना है, जैसे आप वेबसाइट को गूगल में सर्च करेंगे, आप कैटेगरीज में जाएंगे, चार्ट पैटर्न पे क्लिक करेंगे और वहां पे आपको पढ़ना है राइजिंग वेज चार्ट पैटर्न के बारे में। इस पैटर्न के बारे में पढ़ेंगे, आपका होमवर्क रहने वाला है। तो फिलहाल वीडियो को लाइक कीजिए, नए हो सब्सक्राइब करना और बेल आइकन प्रेस करना, जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.